हिमाचल पर्देश विधान सभा के मौनसोन सत्र में लैंड रेवेन्यू एक्ट में संशोधन करते हुए सरकार ने रेवेन्यू से जुड़े मामलों में तेजी लाने के लिए समय सीमान निर्धारित करने का कानून बनाया और इसमें देरी होने पर विभागय कारवाई का भी राजस्वा विभाग से जुड़े करमचारियों को आश्वेशन दिया है कि लेंड रेवेन्यू एक्ट से जुड़े संशोधन को लेकर सरकार करमचारियों की और से की गई मांगों को लेकर विचार करेंगी कि हमारे पठवारी और कांगोशन के अधियक्षवा उनके पधिकारी गन जो है मुझे मिले हैं इनकी विविन मांगों को लेकर इन्होंने एक ज्यापन भी दिया है इसमें मुखेता जो है एक जो अभी हाल में लैंड रिविन्यू एक्ट में जो संशोधन हुआ है उसको ल काफी हमने जो है विचार मुश किया है और हमने इनको आश्वासन दिया है कि जो हमने इसमें एक समय सीमा जा है डिमार्केशन का है म्यूटेशन का है तक्सीम का है वो निर्दार्द किया है और उस समय सीमा में अगर कारे पूरण नहीं होता है तो उसमें जो नया हथ संशो अगर कोई अधिकारी अपने लेबल पर किसी भी जो म्यूटेशन, देमारकेशन, तक्सीमों में अगर वो देरी विलम करते हैं, तो उनके खिलाब जो है, विवार ये कारवाई करने का प्रापदान किया है। तो ये जो बात को लेकर इनकी आखंगशाय हैं या जो इनकी जो एक समस्या सोच रहे हैं, उस पर मैं इनको ये विश्वास दिला रहा हूं कि हमारा जो ये जो जनसोदन है, ये किसी अधिकारी करमचारी को बेहोजातन करने का नहीं है। तो हमारा में उदेश्या है कि हम समने मिलकर जनता को जो है, उनको समय सीमा पर उनको सेवाएं देना है। और ये भी हमारी तरफ से इनको आशवासन है कि नजाइस किसी को तन करने का इस संसोदन में कोई प्रापदान ऐसा नहीं है। आज हम माननी हैं रजस्या मंतरी महोदय से मिले हैं, हमारी लंबत समय से मांगे चली हुई थी, द्रातल पे हमारे पास पटवारी नहीं है, कानगों नहीं है और हाली में जो सरकार एक संशोदन लेके आई, रेवनू एक्ट में, वो समय अबदी का था। उसमें हमारा था कि ध्रातल पे हमारे पास पटवारी की कमी हैं, कानगों की कमी हैं और जो सपोर्ट से लेटर काम होते हैं, वो बरसाद में नहीं होते, बर्फ में नहीं होते, घास में नहीं होते, फसर में नहीं होते, तो आप तैस हमें कैसी करते हैं, हमें एक बर सुनो त से उस उपलक्स में हमने सरकार को अबगत कराने की कोशिए की मानिये बिधान सावा में मानिये मुख्य मंतरी महदर से मिले रजस्व मंतरी महदर से मिले फिर भी बिदेग पास हो गया कि हमें सरकार से बहुत बड़ी आशवाशन मिला है जैसे उन्होंने बोला जो कानूंगु हो है उनकी जो नियमत सेवा साल है 6 साल होनी चाहिए तो आज इन्हेंने माना है कि उसमें हम शूट देके कानूंगु जल्दी बनाएंगे जो ट्रेनिंग का बैच बैठा है 864 का उसको जल्दी ट्रेनिक राएंगे तो एक दिन में तो बड़वारी कानूंगु नी बनता त हम जे नवेदन करें हैं कि हमारी कामों का चार्ट बनाया जाए जो नौन रेवनु काम हैं उसे चटा दो हमें हम रेवनु का काम करते हैं आपके डेटा की परफॉर्मस अच्छी होगी हम मिलके काम करेंगे